Hello foodies, welcome to my channel meal by Male. मैं हूं आपका होस्ट जिग्नेश मजीठिया। जैसा कि टाइटल में लिखा है, आज हम गुजराती कढ़ी बनाने जा रहे हैं, जिसमें सबके सब छः के छः स्वाद का संगम है। कैसे, चलिए देखते हैं। एक छोटी सी पतीली लेकर उसके अंदर हम सबसे पहले लेंगे एक कटोरी भर के छाछ। ये हमारा पहला स्वाद हो गया, खट्टा स्वाद। मैं यहाँ सैंपल के तौर पे सिर्फ दो कटोरी कढ़ी बनाने वाला हूँ, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच भर के बेसन डाला हुआ है। इसको हम हमारे घर में जो लकड़ी की रेगुलर मथनी होती है, वो मथनी से बराबर हिलाकर मिक्स कर लेंगे, ताकि इसमें कोई लम्ब्स, कोई गट्ठे ना रह जाए। एक बात ध्यान रखिए, अभी तक हमने गैस स्टोव शुरू नहीं किया है। आप अगर ये मथनी का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हो और अब आपके घर पे इलेक्ट्रिक ब्लेंडर है तो हैंड ब्लेंडर से भी आप कर सकते हो, या उसके बजाय जो अपना ये बीटर होता है, जो केक में या और किसी चीज़ में इस्तेमाल होता है, उससे भी आप मिक्स कर सकते हो। मेन चीज़ ये है कि गट्ठे नहीं रहने चाहिए। अब हम गैस स्टोव को शुरू करेंगे, उसको धीमी आंच पर रखेंगे और हमारा जो मिक्स तैयार हुआ है छाछ और बेसन का, उसको गैस स्टोव पर रख देंगे और उसके अंदर डालेंगे हम चार पांच कढ़ी पत्ते। इसके बाद हम डालेंगे इसमें थोड़े से मेथी के दाने। तो ये हमारा कड़वा स्वाद हो गया, स्वाद नंबर दो। एक दो लौंग डालेंगे, थोड़ी से दालचीनी के टुकड़े डालेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे अदरक और मिर्ची की पेस्ट। ये हमारा हो गया स्वाद नंबर तीन, तीखा स्वाद। आप चाहे तो मिर्ची के टुकड़े और अदरक घिसकर इसमें डाल सकते हो। मेरे यहाँ पेस्ट रेडी थी तो मैंने डाल दी है। उसके बाद हमने एक टीस्पून भर के नमक डाला है। ये हमारा स्वाद नंबर चार हो गया, नमकीन स्वाद। और उसके बाद थोड़ा सा इसमें देसी गुड़ डालेंगे। ये हमारा हो गया स्वाद नंबर पाँच, मीठा स्वाद। और सब चीज़ों को हम बराबर हिलाकर मिक्स करके उबलने के लिए छोड़ देंगे। दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया था, मैं दो कटोरी कढ़ी बना रहा हूँ। एक कटोरी छाछ हमने लिया था, एक कटोरी अब हम इसमें पानी डालेंगे और इसको बराबर हिला के मिक्स कर देंगे। दोस्तों, कढ़ी में बेसन होता है और बेसन प्रोटीन का बहुत ही अच्छा सोर्स होता है। तो जो शाकाहारी लोगों को अपने शरीर में प्रोटीन बढ़ाना है, उसको ये कढ़ी ज़रूर खानी चाहिए। ये हो गई आज की हेल्थ टिप्स।
हमारी कढ़ी उबल कर ऑलमोस्ट रेडी है तो उसके लिए हम एक तड़का रेडी करेंगे। तो उसके लिए मैंने दूसरे स्टोव पे एक तड़का पैन रखा है और उसमें एक छोटा चम्मच भर के देसी घी डाला है और थोड़ा सा आधा चम्मच जितना तेल डाला है। घी और तेल का मिक्स तड़का हम इसमें लगाएँगे। थोड़ा सा गर्म होने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे वन हाफ टीस्पून जीरा और वन फोर्थ टीस्पून हींग इसमें डालेंगे और इसको थोड़ा गर्म होने लेंगे होने देंगे। अब थोड़ा जीरा ततड़ने लगा है तो इसमें हम सूखी लाल मिर्च एक डालेंगे और ये सब चीज़ों को अच्छे से हिलाकर मिक्स कर लेंगे। और जैसे ही ये बराबर मिक्स हो जाए तो इस तड़के को हम कढ़ी के अंदर डालेंगे और कढ़ी के साथ इसको बराबर मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा तड़का इसमें बचा है तो और थोड़ी कढ़ी इसमें डाल के हम इसको पूरा ले लेते हैं और कढ़ी के अंदर बराबर मिक्स कर लेते हैं। तड़का डालने के बाद बराबर हिलाकर मिक्स कर लेंगे और दो तीन मिनट थोड़ा उबाल के उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया। अपना जो छठा स्वाद बाकी था, वो छठा स्वाद इस धनिया में आ गया है। धनिया का स्वाद कसैला रहता है मतलब जैसे आंवला हो गया, हरड़े हो गया, उसका जैसा स्वाद रहता है, ऐसा धनिया का स्वाद रहता है। तो इसके साथ हमारे छः स्वाद इसमें आ गए हैं। तो दोस्तों, हमारे छः स्वाद वाली गुजराती कढ़ी बनकर तैयार है। तो इसको हम एक कटोरी में सर्व कर लेते हैं। इसे स्टीम राइस, जीरा राइस, मटर पुलाव के साथ हम खा सकते हैं। तो फूडीज़, आज की रेसिपी आपको कैसी लगी वो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। ये वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले। और हाँ, अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए और बेल बटन दबा दीजिए। Thank you.